पुलिस के हाथ पुश्पा की हत्या की अप्माओं की वज़े से आप देख सकते हैं जित्तोरों तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू है पुलिस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पूल से लगपच शोद पर मिले आठ घोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तुब फुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलिया उता चराहे कि पुश्पा कम भी रूप से सखनी गुआ है शेशा चलम की जंगलों में पुश्पा कोटमूने के लिए पुलीस ने इक स्पेशल यूट डिपलॉई है अब बस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था विए उत्राइ जंगलों में लगाए गए वाईलाइफ सवेलन्स कामरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी टाफ किया है यह कैमरा ज़िघ्यों को मौनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब हमारे स्टी केवल स्क्रीन पर देख सकते ही अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रोज पुष्पा का जिन पर भरोज सा करते है उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गल्ती कर दिया कार्द देने का था उसे उसे इसकी किमत चुकानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या कुष्पा नाम सुनके फ्लावर्स अंजे क्या कि मैं इदर तांग अड़ाने को नहीं आया राज करने के लिए आया मैं ख़्पा नाम सुनके नहीं उसे बाकी की South Indian films के लिए रास्ता बनाया और उन्हें सिर्फ इंडिया में ही नहीं बलकि worldwide famous कराया और 400 CR की massive कमाई साथी साथ अलु अजुन की स्वाग और अश्मे का मंदाना की beauty की दिवानी बन गए खबर ये है कि South Indian ट्री बाद जो आते ही national crush की बनी वो साई पलवी पुषपाटू का हिस्सा बनने जा रही है जी हाँ फिल्मी दुनिया में इस खबर ने जोर पकड़ ली है कि साई पलवी ने पुषपाटू की कास्ट को जॉइन कर लिया है और उनकी फाहत फासल के साथ पैरिंग हो बताया रहा है कि उनका पुषपाटू में एक एक्स्टेंडड कामी होने वाला है पुषपाटा रूल की शूरिंग शुरू है और खबर है कि साई पलवी जल्द ही मुवी की कास्ट को जॉइन करने वाली है हाला कि इस बात को लेकर अभी कोई ओफिशल कानफामेशन नहीं दी गई है ना तो मुवी मेकर्स और ना ही अक्टरस ने इस पर कुछ खहा है ना ही ट्वीट किया है लेकिन ट्वीटर पर सांस ने इस बात को लेकर अपनी एक्साइटमेंट शो की है कि आइकॉनिक साइंपल लगने को अलु अर्चुन के साधिक ना कौन पसंद नहीं जड़ेगा ताथि अलु अर्चुन ने कुछ पाटू के लिए हाइधराबाद में जिधारा एपिसोड की शूटिंग पूरी कर ली है जिसके बारे में उन्हों ने मंगला वारम के प्री रिलीस इवन्ट में बताया है पर वो अज़ शीफ गेस्ट इन्वाइट थे और ये उनका नाशल अवार जीतने के बाद पहला पॉपलिक इवेंट भी था उन्होंने कहा कि पुछपा तुम्हें जिधारा एपिसोड एक मेंन हाइलाइट होने वाला है जिसका फर्स लोग पोस्टर तो हम देखी चुके हैं और इसके बारे में उन्होंने ज्यादा बात नहीं कि और कहा कि 15 अगस्त को मुवी देखने के लिए तयार रहेगा और वो तभी इस बार ज्यादा बात करेंगे लेकिन साथी साथ उन्होंने अपने फैंस का आभार व्यक्त की और कहा कि आने वाले वक्त में वो अपने फैंस को प्राउड फील कराने वाले तब काफी सारे लोग ओफेंट हुए थे और उनका यह कहना था यह सही नहीं खायर अबाब अब कितने एक साइटर उस मोवी को लेकर हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ बाबाई दोस्तों फिल पुश्पाटू की मेकर्स की एक बात ना बड़ी अच्छी लगी की भरी कुछ भी हो जाये हम रिलीजण टो पॉस्पोन नहीं करेंगे क्योंकि रिलीजण पॉस्पोन करना वत्त्ना की पैशंट गड़ा टेस्ट करना और उसने के पैशंट को टेस्ट किया न हो टेस्त में फेर होने के मैं जाता करीब आज जाते यसे कुछ लोग बच भी जाते हैं सालार की तरहा पर इस बार पुषपार 2 वाले रिस्क लेना नहीं चाहते हैं क्योंकि हजार करोड कमाने है भाई उसे रिस्क ने ले पड़ता तो पुषपार 2 वाले रिलीस टेट पोस्पोर नहीं करने वाले है वलकि ये फिर्म तो 15 अगस्ट 24 को रिलीस होने ही वाली है और इसके लिए डार्क्टर सुकुमान ने फिर्म की शूटिंग माई 24 तक पूरी करने का पैसला किया है तब तक वो रिलीस्ट होई फिल्में NTR की देवरा और प्रभास की कल की टूइट 9880 का फीदबैक भी देखेंगे और फिर्म में कोई ना कोई बदलाओं जरूर करेंगे पर इसके बाद पोस्पोरोशन का काम शुरू होगा और पर प्रमोशनल अक्टिविटीज शुरू हो जाएगी तैसे बहुत लोग ना सोच रहे इसका रिजन ही अलु अजुन है अलु अजुन का फैन बेस ना काकी जादा है अलु अजुन का हाइप नौट मार्केट मेना बागुबली के प्रभास और केजियत के यश्य बहुत पहले से है और वह अभी तक मेंटेंड है यह बास सही है कि सुकुमा डारेक्टर एसेस रा पर दबाही मचा चुका है तो इसके साथ साथ दोस्तों अब प्रमोशन से जबर्दस रहे तो उसे ना माजिक क्रेट करें से पोई ने रो सकता है जब अप्रटू ने माजिक क्रेट क्या रास ते उसे वैसा ही वैसे भी जब आप्टर ओपन की तीम को यह समझ में आता है कि कि इस मार्केट में कौन सी प्रमोशन स्राटेजी वर्फ करेगी तो उनका हाइप बढ़ने में साधा ताइम नहीं लगता है वैसे पुष्पाटू को लेकर डिस्तिडूटर्स प्रमोटर्स पॉज़टर फीड़बैक दे रहे हैं उससे सब को यकीन है कि पुष्पाटू पर अलु अर्जुन जब नौत मार्केट में प्रमोशन करते ना तब उनका हिंदी लैंग्विज में बात करना जिससे वो लोगों के साथ इमोशनी अटाच हो सके वी बड़ा साफ्टर है जो पुष्पा की प्रमोशन के वक्त नजराया था अलु अर्जुन हो रामचरन हो एंटी आर हो राजा मॉली हो इनहें पता है दोस्तों कि अब स्पेसिफिक मार्केट में लैंग्विज को लेकरना लोग बहुत पज़ेसिप होते हैं अगर यही बात कोई बॉलवड अक्टर साउथ इंडोस्टी में करे ना तिल्गू बोले का मिल बोले तो वहां के ओडिय देखते हैं कि इस बाप प्रमोशन से पुषपा को कितना बढ़िया फाइदा मिलता है तो फिलहाल आपको क्या लगता है हमें कॉमेट्स में तरूर बताएं साथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुषपा टू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अर्जुन की लुक की असली कहानी क्या है पुषपा टू से अलू अर्जुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीज हुआ तेड़ी गर्दन किये पुषपा आज नीले रंग में पुता शरीर पर साड़ी एक हाथ में पिस्तॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अर्जुन का ये लुक चौकाने वाला था लोगों ने उमीद गी थी कि व उसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं ये एक फोक फेस्टिवल है जिसे करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगंमा जात्रा हर साल मई के महीने में मनाई जाती है इस दोरान भव्वे पुजा की जाती है महिलाओं की तरह सज कर उन की तरह शिंगार कर इस यात्रा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुषपटू में अल्लू अर्जुन का गिर्दार भी ऐसी यात्रा में हिस्सा ले रहा होगा तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो लेकिन तिरूपती में मनायी जाने वाली गंगंमा जात्र की कहानी बिल्कुल विप्रीत है। लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरुपती और आसपास के इलाकों पर पले गुंडेलूर नाम का एक आदमी राज करता था। देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया लेकिन वो बच निकला। जाकर किसी अज्यात स्थान में छुब गया। उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया। तिरुपती के लोग विचित्रवेश धर कर बाहर निकलते। गंगम्मा को कोशते। इ अपने किसी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा। दोस्तों आप कितने एक्साइटेड हैं पुश्पाटू के लिए हमें कमेंड बॉक्स में अपनी राइज जरूर बताएं और देखते रहे हैं हमारे चैनल पॉलिग्राज स्टूडियोज। अब रोल पुश्पा का। पुश्पाटू के मेकर्ज ने रिलीज देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया। इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है, उनका चैरा नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है। पुश्पाटू के इस पोस्टर को देखकर लग रहा है कि मेकर्ज ने पुश्पाराज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है। या कुछ और एंगल भी हो सकता है। पहले तैयारी थी कि पुश्पाटू को 2022 में रिलीस किया जाएगा क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी। तब ही KGF2 रिलीस हुई। उसके बाद मेकर्ज ने पुश्पाटू को दोबारा से शूट किया। इसलिए उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है। पुश्पाटू में अर्जे देवगन के सातक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने माले हैं। ये तो प्राइमरीरी कास्ट हो गई, बाकी रोयचेटी कॉमेडी गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी। पही पुषपा 2 में अल्लू अर्जुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो होगे ही, उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे। पुषपा दराइस के लिए अल्लू अर्जुन को बेस्ट अक्टर का डैशनल अवार्ड मिला है, वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू अक्टर है, एर पुषपा 2 को रंगस्थलम फेम सुकुमार डायरेक्ट कर रहे है, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुषपा 2 या सिंग्णम 3 हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहे हमारे चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज घबराने की कोई ज़रूर ने, मेरे बेटे की एंट्री मतलब एंट बादमाशों को डिसंट हुआ पुल्को जवास ताएंगे मेरे पास बात करने का वक्त ही है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुश्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या फ्लावर में ही फायर है में पुश्पा दा रूल से अलू अरजुन का अलग और डबल रुमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुश्पा दारूल में दर्शुको को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुश्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुश्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुश्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुश्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की माँ बनेगी इतना ही नहीं पुश्पा अपने दंपर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँ में पहुँच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूँवी में शीनू की पत्नी दक्षाइनी और फ़ अंसुया भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुष्पाद राई साल 2021 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर 300 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उउटवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैंस इससे काफी उमीद रखते हैं बीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए डीएसपी ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं डीएसपी ने पुषपा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उँटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेकिन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग राद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स ऑफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइनस टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनिश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेल्ट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुस्पा 2 के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश शाह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पा 2 की रिलीज डेट से लेकर सुटिंग स्डियूल को लेकर जवाब दी दिये के इंटर्व्यू में मनिश सा ने कहा कि पुस्पादा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म सौ करोन का आंकरा चुने में काम्याब हुई मनिश सा ने पुस्पाद टू की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साफ कर दिया कि पु क्या प्रभास की बाहुवली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पाद टू तोड़ पाएगी इस पर मनिश सा ने कहा कि बाहुवली के पहले पार्ट ने 120 करोन की कमाई और पुस्पा ने करोन नहीं भलकि एक हजार करोन तक का बिजनिस कर सकते दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप पुस्पा टू एक हजार करोनी फिल्म बनेगी खिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुश्पा आखिर रिलीस से पहले किसने से देख लिया है क्या व इस फिल्म का आधा भाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता देए ये आक्टर है मुची बाबू इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लायू लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफि रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार रुलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने काय वैसा होत अगर पुष्पा रिलीस होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो अर्रेडी एक ट्रेलर रिलीस कर दिया के जो कि धासू नुच्प है तो कांटे की ठकर होने वाली है दोस्तो आपको क्या लगता है आपको फितना वेट है पुष्पा का और क्या लगते है गर पुष्पा और की रशमी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्द यह के निशाने पर खड़ा कर दिया गया है मैं पुबली और केजिएफ के बाद फिर उन्हें साउथ इंडस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलने वाली है। उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है। इसके अलावा इंडिया की प्रेजन्ट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है। जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है। लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस गलती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है। तो क्या है वो? दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था, तब एक इंटरव्यू में उनसे इंडस्ट्री के सबसे बड़े शो ओफ का नाम पूछा गया। काफे जिजगते हुए उन्होंने नाम दिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार येश का। फिर क्या था? येश की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट्रोल्स करना शुरू कर दिया। उनके इसके नाम से पूरे मीरिया को हिला कर रख दिया। आखिर बेहार कर खुद रश्मीका ने येश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी। उन्होंने अपने फैन से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परसनली नहीं जानते है और किसी को भी किसी के भी बारे में ओपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करें ये सब कहा केज ये स्टारर येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी ख कि आपको क्या लगता है क्या पुष्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वह भी करारी वाल कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को ये देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 kgf के बराबर है फिल्म में अलू के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जीफ की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार रिलीस होना है फिल्म के पहले पाथ ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बुची कर रहे हैं अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो के जीएफ है तो ऐसे में अगर पुच्पा रिलीज होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगी साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जुन होंगे दूसरे निकलेगा क्या एक जूट पड़ जाएगा उश्पा के पीछे हो रही लाक महनत पर भारी तो हाई गाइस में हुष्ट्रिया रोरा आपके आज की होस्ट आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पॉलीकाट्स वीडियोस में तो चलिए बिना जादा वक्त गव आज़ता या बोलीवूड इंडास्ट्री नहीं बनकि होल इंडिया के फैंस कर रहे होते हैं और इन फिलमों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट्री ने लीडिंग पीशिशन हासिल कर रखी है इन ही मौस्ट आंटिसिपेटट फिलमों में से एक है साउथ सूपर स् अपकमिंग आक्शन त्रिलर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फदेंग की एक्साइटमेंट को चार गुना बढ़ा देती है लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इल्जामों से पूरी महनत पर पानी न फिर जाए तो आखिर क्या है स्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखद घोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के फेमस प्रेडियूसर बनी वास और अलु अर्जुन काफी अच्छे दोस्त हैं ह अलु मुंबई गए थे जहां वास किसी काम में बुजी थे ये वाकई हूं के लिए एक हांट वर्मिंग सप्राइज था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया अच्छली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा, वेनू स्रीराम की आईकन, पुश्पा 2, बोया पती श्रीनू डारेक्टिव फिल्म, और अटाला सिवा की फिल्म और एर मुरुगा डॉस के अपकमिंग प्रजेक्स भी अब आप सोच रहे होंगे कि अक्टर के पास इतनी फिल्में होना तो खुशी की बात है, लेकिन इस अनाउंस्मेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया, पहला कारण तो ये कि अक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं, अनलेस उन पर काम जल्द ही शुरू होने वाला हो या हो चुका हो, प्लास इस लिस्ट में एर मुरुगा डॉस की फिल्म भी शामिल है, जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था, जिसके बाद इसके लिए राम कोथी ने इनी को अप्रोच किया गया था, अब पूरा सिने व कमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है, अब डर तो यही है कि कहीं इस टांट का अलू के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्करेट ना समझे, तो चलिए आप हमें चल्दी से कमेंट करके बताएए कि आपक आई हो, तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कोल ना भूलें, और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जिए वीडियो को आकर तक देखना ना भूलें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा, तो दोस्तों, बाहु बेली के ग्रेंडोर और उसके बाद KGF के सुनामी के बाद, अब ऑन स्क्रीन पुषपा उतर रही है अपना कहर जमाने, पुषपा डार्टर सूकुमाद वारा नेदेशित मूवी है, जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है, और और शायद इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए, अब फाइनली अलू अर्जुन अपनी पान रिलीज लेकर तयार है, लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि साउट के आकतर प्रभास को क्या अलू अर्जुन टक्कर दे पाएंगे, बात दरसल लिए है कि अलू अर्जुन को प्रभास के पराबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा, अब मैं जानती हूँ आप काफी कंफ्यूज हो गये होंगे, लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बड़ेगी, आपकी कंफ्यूशन दूर होती जाएगी, इसे वीड पान इंडिया रिलीज वाली मूवी पुश्पा के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि पुश्पा रेट सांडल बूड की स्मगल की कहानी होने वाली है, जिसमें अलू अर्जुन काफी खास क्रिदारों में नजर आने वाले हैं, जहां एक तरफ वो एक प्रोफेशन होंगे, वहीं पर वो एक स्मगलर बाई क्राइंग होंगे, और इसलिए मूवी का जादा तरपाट उनको पकड़ने में और उनके छुपने और भागने के लाजबाब तरीकों को दिखाने में ही निकल जाएगा, अब खास बात ये है कि बॉक्स ओफिस पर बा मूवी नहीं मिल्की प्रभास की सलार से होने वाला है, इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन है, पहली बात तो ये कि दोनों के दोनों साउथ के बहुत फेमस आक्टर्स हैं और बॉलेवर्ट में अपना नाम जमाने की फोशिश्मेंट, वही लांगना के एक ऐसे जगह पर जहां पर उसको कोल माइन कहा जाता है, अब पहली बात तो ये है कि हम जानते हैं कि पुश्मा एक स्पगलर से जुड़ी कहानी है, लेकिन क्योंकि शूटिंग फिल्म की कोल सीटी जैसी जगह पर हो रही है तो हम लोग ये कैस लगा रहे हैं क कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ स्मगलीन से रिलेटेट ज़रूर मिल जाए अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अब भी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोख रिश फेर रही है तो दोस्तों अ ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनियन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जग ऐसी मूवी बना रहे हैं जिनमें अक्चुली मरना मारना जायस लगेगा हाला कि सबसे बड़ी बाती है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और बॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से ज़ादा हिट करना पड़ेगा अपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरोस को सर्फ हीरो के यारेक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेंटर को एक्स्प्लोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कहीं ना कहीं ये तीनों नेगेटिव करेक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्प्लोरेशन के उपर ही मूवी गूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट तो देखना होगा कि किस मूवी को कैसा उपिनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर काताज तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जेव से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डायर स्टूडियोज में पुष्पा अलू अजुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अजुन तो रैट सैंडल्वोड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अरजुन और रश्मी का मंदाना की जोड़ी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अफ़तार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिखती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट बिखने का इस बार उन्हें रग्य डवदार में दिखाय जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिलकुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उपरिया एकसाइटमेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइटमेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आड्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाइ हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफिशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ऑफ मॉलिवड के नाम से इंट्रिडियूस किया गया है जैसा की वीडियो में बताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशांत निलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिनेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़र आ रही है ऐसा हम नहीं कह रहें बल्कि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजुन के फैन्स वागई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताएं कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको ही है पुष्पा और केजियर से बीच चब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही इस फिल्म में नैशनल क्रेश रश्मे का मंदाना को एट रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाब भी है तनाब इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी हां दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट्स को औरी दर्शुकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तकरार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए को और अगर आको मारा वीडियो पसंदाए बिस लाइक शेय करना भूख करना बूख ना बूलेगा जिन ने इसका पहला गाना तयार किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्जिन के पहत पसंद आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में ही दर्शबों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार KJF फैंस और पुश्पा फैंस आमने सामने खरे नजल आ रही है जैसा कि आप सब लोग चाहते हैं कि KJF के सकसेस के पीछे Music Composer अभी पसरूर का Special Contribution था जिनकी Composition audience को इतने पसंद आए कि हर पांच मिनिट में एक आदमी का रिंग टोन में कोई न कोई KJF का सौंग हमें सुनने को मिल ही जागा था अब इस announcement में कारण लोग इसे DSP vs. पसरूर की तक्रार के तौर पर देख रहे हैं और जानता चाहते हैं कि दोनों में बहतर है जी हां आप सोच रहे होंगे कि गाने से सबी फिल्मों में होते हैं इसमें KJF connection क्या है लेगें आपको बता देगी गाना DSP ने लिखा है वो स्पेशली फिल्म में अर्लू अर्चुन की कैरेक्टर को एक्स्प्रोइन करेगा जी हां और वो थी एक पार-पार तरीके से और अगर आपको याद हो तो KJF में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिससे और और आज भी कई बार किसी ने किसी स्वैग वाले वीडियोस में हो गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से लोग जानने के लिए बेहुत एक्साइट हैं कि पुश्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नहीं आपको इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप किसको वेड देना चाहेंगे बताएए हमें कमेंस में इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलू अर्जुन के रग्ड लोग को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक अक्शन त्रिलर होने वाली है जिसमें रेड सैंडल वुड की स्मगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेज अलरड़ी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में है अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूले तो जैसा कि आप जानते ही है कि किसी भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जन हो जिसका एक स्टेप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मेकजने फेमस म्यूजिक कमपोजर देवी शंक प्रसाद के दर्वाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही हैं कि देवी शंक प्रसाद ने हाल ही में फिल्म में अलू अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलू काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं ये सौंग जलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बताँ देगी देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम, कालू सुको वालनी, मन मधूदू, वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉमपोजिशिशन इंडास्टरी को दे चुके हैं, जिसमें से आरया तो अलू अर्जुन की ही फिल्म है, इस तरह इन दोनों की कॉलाबॉरेशन तो ओल्रीडी हिट रही है, देवी सर को इंडास्टरी के वन आफ दी मोस्ट सक्सेस्फुल म्यूजिक डैरेक्टर्स में गिना जाता है, और शायद यही कारण है कि सुकुमार ने अपनी पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना, क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी, जिसकी धुन किसी भी इंडास्टरी के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओर्डियंस पर एक चैसा ही इंपक्ट करें, जहां शायद शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंपिनेशन समझा जाता है, लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधों की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है, अब वो इसे कैसे निभाते हैं, ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा, तो खेर अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और आप हमें चल दी से कमेंट करके बताइए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एकसाइटेड हैं, और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारी यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्यूडियोस को सब्सक्राइब भी जरू अलु अर्जुन के इस नए रफ लुक ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलु का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया जाता है और उसकी उपर स उनका ये रफ लुक तो ना जाने कितने लोगों का पत्ताकार देता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस लुक के पिछे चुपा असली टालेंट कौन है नहीं कोई नहीं हम बता देंगे तो दोस्तों ये चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक्टर्स की रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वो अमितार पच्छन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाइस करना हम अकसर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये सोशल मीडिया पर तहल का मचा देने वाला ये लुक असल में मेकप आर्टिस्ट और लुक डेजाइनर प्रिती शील सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पद्मावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पादमावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेकप टुटोरियल सर्च किये थे या फिर सौनाट आउट में रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप भूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं या पर गंगुबाई काठ्यवादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रहे गए थे तो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हां दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चर्स और उनके ये आइकॉनिक लोग उन्हीं की इतना ही नहीं मॉम, हाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसकुल 3, बाला, पंगा, अंदादुन, छिचोरे, मुल्क, पती-पत्नी और वो यसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके एक लंबी लिस्ट साथ हो जाएगी अगर आम उनकी टालेंट की बात करें तो अब आप इन सभी लुक्स को याद कीजे और हमें ध्यान से बताईएगा कि आपको कौन सा लुक बैस लगा था साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करें गया लाइक और शेयर और कर दीजिए करने वाले हैं बॉलिवुड में डब्यू नमस्कार दोस दो सो करोर का कलेक्शन किया था अलु अर्जन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मुवी और उनकी अपकमिंग सिल्ण पुष्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा चर्चा में गिरे हुए हैं अलु अर्जन का नियू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मुवी की स्टोडी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो चुके हैं जहां मुवी को सेकंड पार्ट में रूलीज करने का सोचा गया है और डिडेक्टर ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि इस मुवी में विलिन की और तबा तोड़ फाइटिंग सीक्वेंस दिखाये गए हैं इस मुवी में अलू अरजुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल ये खड़ा होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा अक्शन सीन्स क्यों कर रहे हैं ये बात भी काफी ज्यादा सुर्ख में की गई है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अलू अजुन को पुष्पा राज मुवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डायलोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलू अजुन अलग से एक लांगविज इक्सपर्ट से ट्रेनिंग ले रहे हैं ताकि वो सही त बताया कि पुष्पा राज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मे का मंदाना इस मुवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइटिद भी है उन्होंने मुवी की शूटिंग को लेकर ब पुष्पा राज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटो गुडें विलिच में शूट किया गया है मुवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अलु अर्जुन के वहां होने की खबर मिली तो उनसे मिलने के लिए उनकी सेट के बाहर काफी ज्यादा भारी मातर पुष्पा राज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकि है बीच में 28 एप्रिल को अलु अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी जिसकी कारण कुछ दिन तक ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केड्यूल टाइम पर रुलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रुलीज डेट पुस्ट कोन भी हो सकती है और दूसरी रुलीज डेट दशेरा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है तो वहीं पुष्पा राज का पोस्टर और टीजर अलु अर्जुन के बर्ट्रे के दिन रुलीज किया गया था लॉंच पर अलु ने अपने सभी रीजन के फैंस से उन्हें देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी क का दिल जीत लिया उनकी स्पीच के बाद से ट्विटर पर उनके फैंस का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौदन साइज में उनकी फैन फॉल्वेंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ऑडियंस के बेच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अल जिस तरह से हिंदी इंडस्ट्री के आक्टर्स साउट फिल्स में डेब्यू करते हैं फिल्म्स बनाते हैं वैसे ही वो भी हिंदी इंडस्ट्री में ज्यादा ओडियंस गेंड करना चाते हैं और पुश्पा राजफिस मैसिफ प्री रुलीस सकस के बाद से ही नो ने हिंदी इंडस्ट्री में अपना फैन बेस भी बना लिया है अलू अर्जुन हिंदी फिल्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलगु आक्टर्स अपने रीजनल इंडस्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं ऐसे में अलू अर्जुन हिंदी फिल्स में काम करने के लि बॉलिवुड में आजनीव कमर आने के लिए फिलाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल्द ही वो बॉलिवुड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी हैं मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड पूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एक्साइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फेल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में अभाद की सारी फिल्मों का उनके फैंस तो लंबा इंधुद कर रहे हैं जब से इस पर पहला को स्ट रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुष्पा कर ट्रेलर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों आगको बता दूँ इस फिल्में अलु अर्जुन की ओपोजित नाशनल फ्रस्ट कुष्मिका मान देना नजर आने वाली है कुष और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ एता है कि हर फिल्में लगातार चल्चा में बनी रहे हैं अगर कुष्पा स्क्सेस्पुल होती है तो उसका कुछ क्रेडिट अलु अर्जुन के मैस्स पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उन्हें सीरियों में बात करेंगी कि जाकर कैसे अलु अर्जुन साउथ के सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का साइच यंग आइकिन कहा दाता है अलु अर्जुन ने जादतर काम साउथ इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूर की किसी फिल्म में अपना डेबूट करते हुए नह साथ उन्हें बच्षण से ही आक्टिंग और डांजुन का शॉप रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने गजे इसके बाद अलु अर्जुन को उनकी टेहले फिल्म में ली जिसमें इनी लीड किरडार नभाया था और बोथ ही गंगोध लोगों को काफी पसंद आई और इससे अक्षा काता बसीं भी किया था लेकिन अलु अरु अर्जुन के करियर में सबसे बरा तर्णिग पोंट नभ आया जब उनकी फिल्म आये को रिल्स किया जया। आठ्णकों अर्या को के अलु a अर्जुन की करियर का अब बात करते हैं कि आखिर अलू अर्जन को साउथ का स्टाइलिश सूपरस्टार क्यों कहा जाता है तो दोस्तों मैं आपको बता दो साउथ इंडस्के में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अगर किसी के लुक्स को सबसे जाधा अप्रिसियेशन मिलता है तो वो है अलू अर्जन खासतोर पर उनकी ड्रेसिंग स्टाइल को लोग काफी पसंद रहते हैं दोस्तों हम सभी जानते हैं आने वाले फिरों में अलू अर्जन की फिल्म पुश्बा रिलीज होने वाली है इस फिल्म के लिए उनके तमाम पाइंस काफी एक्षाइटेट है। पुश्पा बेसिकली एक ग्यांग वार फिल्म होने वाली है इस फिल्म में हमें ये देखने को मिलेगा कि कैसे स्टांडर गुड की इल्लीगल दस्परी की जाती है और कैसे अलू अर्जुन फिल्म की शुरुवाती दोर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बात भी उनके जिन्दी की में काफी बद्लावा जरता है आप पुश्पा की में कितने एक्साइडेड हैं हमें कमेंट इच्छे में जरूर बिताईए अलू अर्जुन की मोस्ट अवेटेड अपकमिंग मूवी पुश्पा राग जिसे सू कुमार ने जरेक्ट किया है चलही थेडर्स में अपना कमाल दिखाने वाई है पावजूद इसकी ओडियेंस अपनी एक्साइडमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है इस मूवी से रिलेटेड बार बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आ दी है जिस वज़े से फैंस की एक नई फैन थियोरी बननी शुरू हो करी है कि फिल्म को दो हिस्सों में रिलीस करा जाएगा ऐसा करने के बड़ी वज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्केर नहीं है इसलिए हीरो डारेक्टर साथ बिलकुर ये डिसाइड किया है कि फिश्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा पाहु बली मूवी में भी ये ही हुआ था फर्स पार्ट में मि बहुत बड़ा spark होने की वजए से फिल्म को दो पार्ट में रिलीस किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मोवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा पहली बार ही किसी मूवी के जर मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये मूवी एक पैन इंडिया मूवी होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां साउट सौंग में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है ऐसे में क्या इस सोंग का हिंदी में भी कोई डब वर्जिन या न्यू हिंदी स के लिए काफी पॉपुलर है पर उनके हैंसम होट लुप और परस्नालिटी एक आम बात हो गई है ऐसे में उनके पोस्टर में वहीं सेम लुप दिखा कर ओडियंस के बीच इतना प्रेश पैदा नहीं होता जितना प्रेशिंग स्टार अल्यू अर्जुन अपकमिंग मूव मुवी के ट्रेलर में कोई डाइड़ नहीं है सिर्फ अल्यू अर्जुन के अक्शन पीन, लुप और पाइडिन प्रेशिंस में काफी तहरका मचा दिया है इस उनकी कोम मेरे लुपॉर्स के शूट किया गया है जहां हाइप पुलिस कोस्ट और कम्प्लीट सेक्योर्टी मे इस ते उसलुन पर काम गया था क्या जाते ही कि इंतरनेशनल के प्रेश्टी में काफी च्वर्स के चूट शाख प bénदाते हैं और साहथ एक साह।ट श से इंतरनेशनल आ़डियंस को भी लुपाने के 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 लिगे तुष्वाराज की कैमली के ये चूस किया गया है, पाल्रि जो कि मुस्ती तएले को पिल हंदः शीरेंगी में काम कर दिन मिरु स्लाओं विय्द नहीं किता थी चाहिए जो को बिकरं कुमार ने डिरेक्टिया था उसके डिये एज़नावर को उसमी काम कर चिके हैं उस फिल्म में मीरो स्लॉव के काम से इंप्रेस्ट होकर ही सुकुमार नहीं अपनी अपकमिक फिल्म पुषवाराज के लिए निम्प फायर किया मीरो स्लॉव भी फिल्म में हिस्सा बनने का ये मौका पाकर खुश नजर आ दी और फैंस भी ये खबर सुनने के पाद काफी ज़ादा खुश पेंदी लेकिन ये खुशी के पल जादा समय तक में भी घर पाई थी सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार कुरुनों पैंडमिक की वज़ते वह पाफिस जा रहे हैं और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रहे हैं बता दे कि अनुसार के साथ काम करने के लिए काफी ज़ादा एक्साइड़ है और ये एक्साइड़ मेरोस्ला के एपर्ट्स में भी दिख रही थी ट्रेलर लॉंच के दौरान निरोस्ला ने फिल्म की काफी तादीश की थी थी और फिल्म के हर इवन का चाहे वो फिल्म शुरू करने से पहले हो या पिर कई पूजा सरेमनी हो या फिल्म का सेलेब्रेशन की उना हो उसका हिस्ता जरूर बते बिए लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटरनाशनल ट्रावल में सेस्टी बनी रहने के लिए इसे लिए सबी रेस्ट्रिक्शन और गाईले इसको फॉलो करते हुए उनको एक फीज ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक्षेक फिल्म पर गहरा अज़र डाल सकती है कि फिल्म के टीजर से ही फिल्म का गहराई और प्रिल्ड का काफी परख चलता है अब क्या नियु प्रामरामन इस लेवल को मैच कर पाएगा अब इसको पर अपने के लिए अपने पर अपने पर अपने बात से ही मेच पर चलता है अब क्या नया का आपका बोलीग्राप स्टूडियोज में अलू अर्चन की अब करें फिल्म खुश्पा ने अपनी एनाउंस्में के बात से भी मीडिया में संसमी मचा रखी है कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म कभी फिल्म की दो पार्ट्स तो कभी फिल्म का गाना पिर आई दिन किसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इन सारी अपेज की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछली वीडियोस में देख भी चुके हैं लेकिन आज हम बो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीक्रेट खबर जान देख लिए हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पस लाए तो से लाइक और शेयर करना दिल्कुल ना भूले जबसे को इनकी अनाउंस्मिन हुए है एक सवाल में सब के मन में भयकर देखा आपे फिल्म का नाम कुश्पा ही क्यों नहीं कुछ और क्यों नहीं क्या इसके बीचे कोई सेक्रेट वज़ा है इस बारे में कल क्योरी देखे लिए कुछ की अपॉड़ी पुश्पा फिल्म में अर्चुन की मा का नाम पुश्पा हूश्त है जितने वह बहुत प्यार करते होंगा और उसकी बाँए इस बिए एंका यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उनोंने अपना नाम कुश्पा हिनी रखने पर तो कुछ का कहना है कि क्या पता, ये लीडिंग लेडी रश्मेका का नाम सेखुलेशन की हट तो तक तक होगी जब उनने ये कहा कि क्या पता डिरिक्टर सुपरमार राजश्कृता के बड़े पैन इसलिए ये नाम रच दिया गया, you know, कुछ का आइखुरी तियर, पर हमने य गुस्की सुलचार ही दी, आक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपर का कारण है, जितना डीज में जाकर फैंस की सोचा, उतनी मेहनत मेकर से नहीं की, फिल्म में अलु अर्चिन की करेक्टर का नाम कुष्पक नारायन रखा गया, जिने सब प्यार से कुष्पा बुल अगर ऐसा हो था, तो खुष्पा और केजियर ने एक और सिमिलारिटी हो जाती है, क्योंकि केजियर का भी यह नाम इस भी रखा गया, क्योंकि पूरी कहानी इस पर बेस थी, केजियर पर किसका राज होगा, शायद इसी चीज को वोईट करने के लिए, शुकमार ने सेशा पुष्पा कर दिया, इसके फिल्म का टाइटल काफी क्याशी भी हो गया, और और इंक्लूसरी और करियोस्टी लगाने वाला हो गया, यह तो हमारी प्रजिन फांस के लिए बेहत खास, हलो नमस्कार आद आप सब्सक्राइब सभी का, स्वागत आप सभी का, बॉलिक्राइ दोस्तो आज बात करेंगे आज की फैवरेट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग आक्टर अलु अरजिन की मोस्ट एंटिसिपेटड मूवी पुष्पराज के बारे में, दोस्तो पुष्पराज के टीजर जब से रिलीस किया गया है, और अपने बोधे पर टीजर के लाँज पे जब से अलु अरजिन ने अपने नौट इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए इंगलिश में स्पीज देते हुए और हिंदी में उनके लिए कुछ शब्द कहते हुए, उन्हें धन्यवाद कहा है और इतने सबोट के लिए उनके शुकर गुजार हुए है, तब ही से ही दोस्तो नौट साइड में भी अलु अरजिन का क्रेज दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, दोस्तो अलु अरजिन के अबकिमिंग इस ड्रामा अक्शन फिल्म में सूकुमार और उनके म्यूजिक कंपोजर देवी श्री परिशाद के साथ, उनका काफी टाइम ब इस डिन पर बेस्ट है, रीसिंटी आ रही खबरों के अनुसार, अलु अरजिन इस मूवी में डबल रोल करते हुए नसर आ रहे हैं, जी हाँ दोस्तो, सूर्सिस की मानि तो जहां अलु अरजिन का एक किरदार स्मगलर के रूप में नसर आएगा, तो वहीं दूसरा किरदा बिजनिसमें के तोर पर दिखाया जा सता है, अब दोस्तो पुषपराज के नए और पुराने पोस्टर को देखकर अलु अरजिन के अलग अलग रूप्स पर उनके डबल रोल होने की अजम्शन लगाई जा रही है, ट्विटर पर एक पोस्टर को लेकर एक फैन ने अलु अब दोस्तों सोचें जरा जैसे बॉलिवर्ड मुवी डॉन में हुआ था जिसमें असले डॉन तक पहुंचने के लिए पुलिस वालों ने एक नकली उसी के जैसे दिखते हुए दरी बादनी को उनकी गांग में डॉन बनाकर बेज दिया, तो दोस्तों कुछ ऐसी ही खानी इस बात पुछ पर आज में रिपीट तो नहीं की जाएगी, स्टॉंग यूमर्स की बात की है कि अलू अर्जन का दूसरा रोल आजब बिसनसमें होगा, अब दोस्तों हो सकता है कि उस बिसनसमें की सच्चाई पता लगने के लिए लॉरी ड्राइवर अलू अर्जन को बिस जादे एक्साइड़ हो रहे हैं, आप दोस्तों बात करें कि अखर अलू अर्जन अपने फैंस के लिए कितने खास क्यूं है तो इसका जवाब आप जल्द ही खुछ समझ जाएंगे, दोस्तों एक इंटर्व्यू के दरान अलू अर्जन ने बताया कि फैंस के साथ साथ मू ज़्यादा कनेक्टिड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्थ इंडिया में भी साथ आक्टर्स को इस नेचर की वज़ा से उनकी वाली थी, लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तेह तारिख में रिलीज नहीं हो पाईगी, फिल्म का इंतजार करने फैंस को अभी 3-4 महिने और इंतजार करना है क्योंकि 99% यह फिल्म 17 डिसेंबर 2021 को ज़रूर रिलीज होगी, इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे, सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियूम करने लगे थे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू, शुरवात मे अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है, कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन, क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते, हेलो फ्रेंड्स आप देखरें, पॉलिग्रास स्टूडियो में हूं पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है, और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नजर आएंगे, अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे, उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे, लेकिन आप ठीटर बोला मज़ा आ लेना होगा, तो मज़ा आएगा ही, इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुन ने भी कमर कसली है, और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे, जो कि हमने कहां भी था, कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया, तो ये बहुत जादा सूपर हिट रहेगी, क्योंकि जो हिंद टाइम हो रहा है, तो अलु अर्जुन ने पूरे जान जोग दी है, एक पिया टीम उन्होंने रखी है, जो कि आब सारे इवेंट और गनाइस करने वाले हैं, प्रमोशनल इवेंट साथ ही, जितने भी ये बॉलिवुट के चैनल है, उनमें इंट्रिव्यू देते हुए तो ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है, और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है, रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है, विजह सेतु पती है, और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है, सू और सेंडल वुड जो लकड़ी है, उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे, अलु अरजुन उनके तस्वीरे सामने आई है, वो दिखाती है कि 80s से 90s का ये एरा है, जिसमें कि अलु अरजुन की जो शॉर्ट है, चेक शॉर्ट दिख रही है, बेल बॉंटम पैंड साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है, जो कि 80s के दोर में पहनी जाती थी, तो उसी टाइम का ये दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है, और बहुत कुछ खास है, जैसे कि अलु अरजुन का लोग, जो कि कुर्ली हैर उनोंने केरी किये हैं, और जितनी भी फोटो तब से उनके सामने आ रहे हैं, उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव अलु अरजुन नजर आ रहे हैं, और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते वे नजर आएंगे, फिल्म में आ बहुत भरपूर होने वाला है, तो दोस्तों, आपको कितना अंतजार है अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये ज़रूर बताईए, और ये नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी, आपको क्या लगता है, बोक्स ओफिस के लिए आद से, नीचे कॉम अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकते हैं? क्या ओपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुश्पा को, हेलो फ्रेंड्स आप देखे हैं, बॉलिग्राफ स्टूडियो, मैं हूनी कजवाल, बात करेंगे, साउट के स्टाइल स्टाइल स्ट कर रहे हैं, लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है, उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो, इसलिए उन्होंटे कडी सिक्यूरिटी रग दी है, और जिसने भी ये लीक किया है तस्वीर, उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिय पैन इंडिया ये फिल्म है, यानि कि पाच भाशों में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे, तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि करोड का ओपनिंग आराम से देगी, ये 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले, अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीस हो रही है, उससे 60 करोड ये उक्युपाई कर ही लेगी, इतना कलेक्शन ये कर ही लेगी, खाली हम हिंदी की बात करें, तो हिंद में चीह करें और 30 करोड करें की नहीं चीह कर लेगी लाथ ये 30 करोड कर, आपवाजय की सपाई कर कि लेगी, नही है, अगर पुछ पुछाओं की लेगी, वर्ड़ वाइद गया टैलिसजफों करोड के सब्सक्राय णलए हिंदी कर, जाद भूं साहिकरा, उस संना ऐगए ऐ तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्यों कि अलुकी जितनी भी फिल्मे आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डप जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फै जौंगलिंग करते हुए दिखाये जाएगा विजय सेतुपती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आरिया और आरिया अलुवर्जन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग उपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राफ स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुछपा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वी आमर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है और दोनों की ये साथ मे पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अजुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंची वी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वही रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से करें तो यह पहली बार होगा जब रश्मिका ऐसे अफ़तार में दिखेंगी हमेशा ग्लाम्रस अंदाज में देखी गया भी नीतरी अब करनी जा रही है गाओ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाओं की गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नौन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वही के जीएफ की शी में मुरुनाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफल में मुरुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और टालेंटेड आक्रिस पर जीहा संजली झिन्होंने आईश्वर एराय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवधा से बदला वहीं दिपका पादुकून के फिल्म गोलियों की रसलीला रामलीला बाजीराओ मस्तानी और पद्मावत ने दिपका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फि के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलु आरजुन फिल्म पुशुपा के डारेक्टर सू कुमार के साथ अपनी सब देया से पहली सूपरिट फिल्म आर्या कर चुके हैं। पुषपा को मैथ्री मेकल्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलु आरजन और डारेक्टर को और तला शुवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट विंडीवन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुषपा डारेक्टर सुकुमार अलु आरजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तैल्गो हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी र फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वहीं फिल्म से जुड़ी खास बात यह है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग द गई और सेट पर सभी कि शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माता उने जैनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुष्पा की जिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आप को क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राफ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्नल अलो अर्जन स्ट पुष्पा फिल्म की स्टोरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस किया है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इंस फिल्म के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड ए रहने वाले हैं तो हम सेफली यह कह सकते है कि कम अब बस बॉटी नहीं बल्टी साथ मę ही कई रीजियन सिनेमा भी रेस में आ है और कई केसे में तो बॉल्यूट से बड़िया कॉंटेंट परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना एंटिसिपीशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पत है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आई यह डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्ज में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लोट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैनलूट की तसकारी करने वाला लोडी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टॉरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहाँ वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लिशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फॉरस्ट में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी च होता है घमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने चा रहे हैं अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनमदिन के मौके पर अलु अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलु अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेत नौर्थ में भी अलु अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जनमदिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलु अ जादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया गया था और लुक के पीछे मेकप आर्टेस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशील सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जीत चुके है और बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और यह लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आरही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें की उनके हाथ में कुलहाडी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो इक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो अर्जुन ने अंस कर दिया है कि उ और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13th ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तो मीट यू आल इन सिनेमा इस यार और सिर्फ अलो अर्जुन फिल्म में अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सीतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्टरस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद क सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द गूमती वही नजर आएगी ये दक्षरी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विजय सेतु पती और अलु अर जुन एक के लिए जल्दी से लिग डालिए नीचे कॉमें सेक्षिन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवूर्ड टॉलिवूर्ड अपडेट्स के लिए हेलो एंड वेलकम टू पॉलिवूर्ड टॉडियोस के कौन नई चटपिटी वीडियो में हुष्टियार होना आपकी आज की होस्ट और आज अंबात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेलभू लैंग्विज आक्शन फ् नायक को भी असिस्ट किया है सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और यह फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अर्जुन और रश्मिका मंद इस किया गया था फिल्म पुष्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलगू तमिल मल्यालम हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जैन इसका नेक्स प्रजेक्ट सरेलेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने प्रजेक्ट साइंग किया सूकुमार के साथ उनके फिल्म में अज लीड अक्टर काम करके सूकुमार और अलु परजुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था अक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डिरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था के एथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स्ट केडूल के रूला में ही शूट किया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक ही वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्ट करी के थी दस नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे एंटेगनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में आज़ लीड आंक्टर कास्ट किया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को की रो 2020 में ऐसी खबर सामने आएं कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कंड़ा के फेमस अक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्माग को की अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्राइस वीडियो को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंगे एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्कृट्प्राइटर है इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंग कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं ऐसा ही हूँ ढूख लगती है तो पेट बर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और कुछ सा आता है तो प्रॉब कर लगता पुषपा से करने वाली है रश में का मंदाना बहुता है बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सबी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसेस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली दे बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार्ब प्रभास की पुपलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पूरुष और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म KGF चाप्टर 2 को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार्ट 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी कोच अभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मित था, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्यावी नहीं हासल कर पाई हाला कि वह सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोत्रा मगर हाल ही में सिधात मलहोत्र का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ओपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इं दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित एक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है वहले यह सा सब्सक्राइब तामिल के लूप कर नर्ड और मल्यालम लैंग्विज में रिलीज कर रहे हैं ऐसे में अक्टर को लेकर खबरों का बाजार लागातार दर्म है अब अलू अग्जुन से जुड़ी एक और जिल्चस्ट खबर सामने आ रही है जिसे सुनकर उनके फैंस का क्रे और यह लंबी लाइन लगी थी अलू अग्युन वहां से निकलने के बार हजारों फैंस को हाथ हिला कर अभी वादन किया अलू अप्यार बर्चानी प्रभाश को पूरा करने की कोशिटे होंगे फिल्म इंदिन स्टेज पर है क्या इसके बाद प्रशाम में अग्री पिल्म की तयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीचे कमिंग बॉक् का बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आए जानते हैं अगर इस जवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जवाब होता है और मुझे पता है आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं आधे साउथ इंगियन होंगे और आधे होंगे नौर्थ इंगियन वादों से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी साउथ इंगियन फिल्म में तो जरूर देखी होंगी ना आप सभी को वो भाषा समझाती है ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे तीवी चैनल्स पर यह भी देखते हैं कि साउथ फिल्मों को हिंदी डब करकर दिखाया जाता है तो दोस्तों अलू अर्जुन, सुधीर बाबू, महेश बाबू, रजनीकांत ऐसे नाम तो हम सभी ने सुने ही हैं और इन में से कई आक्टर्स को तो हमने बॉलिवून में काम करते हुए भी दे देखा है, महीं एक तरफ शारुकान के साथ भी देखा है, और साथ-साथ एश्वर्य अराये के साथ उनकी फिल्म रोबोट में तो देखा ही देखा है, उस फिल्म को भला किसने मिस्स या होगा, लेकिन जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में पूजा जाता है, उन्हें वो recognition उस level का recognition Bollywood में नहीं मिल पाता है दोस्तो आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कांथ को पूरे South में इस तरीके से पुदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म विलीज होती है तो वहाँ पर पूरी nationwide holiday डेकलेर कर दी जाती है जी हाँ और South Indian फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर Bollywood में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब South के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुवली franchise और KGF franchise ने फिल्मों को डब करकर सिनेमा में रिलीज किया है और यहाँ तक कि साहू जैसी फिल्मों में हिंदी आक्टर्स को भी लिया गया है South के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे हैं थे वैसे तो उनकी ओडियन्स तमिल ओडियन्स, सन्नड ओडियन्स यही सब है लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदलना चाहते हैं हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक कि उरी जैसी फिल्म की तारीव भी थी उन्होंने कहा कि अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो उस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अर्जुन रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए वो अब पुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले हैं जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलिवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितनी तेजी से अलू एंट्ली मारते हैं बॉलिवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिवॡ स्टूडियो को सब्स्प्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाथ क्या अलू अरजण की फिल्म पुष्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलीक्रास स्टूडियो मैं सोनी का जया है पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहा है उर्व सेट से भी बहुत सारी तस्वीरे लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सेक्यूरिटी कर ली है कि सेट से कोई भी तस्वीर बाहर न जाए वो बह का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वोर जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंगे अलु अर्जुन और इसमें विजय सेतु पती भी एहम भूमिका में नजर आने वाले हैं वो इसको बता दे अलु अर्जुन की पुष्पा एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड़े पड़े पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलु अर्जुन नजर आएंगे जब हम इन्हें छोटी स्क्रीन पर देखते हैं टीवी पर देखते तो मज़ा आ इसमें action scenes भी कमाल के होने वाले हैं दोस्तों यानि की fully entertainment फिल्म होने वाली है क्योंकि एक्षिं तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकितार डांस भी इस वद में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलु अर्जुन की फिल्म का अलवर जुनापु कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवर्ट, टॉलिवर्ड, हॉलिवर्ड रिव्यूस के लिए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल कौन है फिल्म पुष्पा के विलिवर्ण और क्यों हुए है वो इतने मशूर वहीं कैसी है पुष्पा के हिरोईन रश्मी का मंदिना की आने वाली फिल्मे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिगराद स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा से जोड़े कुछ नई अपडेट तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखे अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदिदा हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आक्रस का नाम लेंग गूगल ने नाशनल क्रश करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्ट के साथ ट्रेंड करने लगी हैं और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शॉट अपने ट्विटर अकाउंट से शेर भी किया उन्होंने इसके साथ लिखा मेरे फैन्स वाकई लिजिन्री है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरे दिल मेरे फैन्स के पास है चौबिस साल की रश्मिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत में भी काफि लोग प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेलगू फिल्मों में काम किया है जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस ने फिल्म के हीरो रक्षित छेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप आक्ट्रिस में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोडी बनाई गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रश्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलुअरजुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म के स्टोरी लाइन बेहद इंट्रिस्टिंग है और आंधरपदेश की पहाड़ियों में बुनी जा रही है इस एजगाप को बनाए हुए रश्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपरस्टा सिंगहम सूरिया के साथ काम करने जा रही है टॉलिवड अभिनेता सूरिया जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे है और उनकी 40 की फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिया के अपोजिट रश्मी का मंदना होंगी वहीं सूरिया महेश बाबू और अलो अरजुन तीनों ही शादिशुदा आक्टल्स हैं अलो अरजुन इस लिस्ट के सबसे जवान शादिशुदा हीरो हैं और एक पिता भी हैं जिन्होंने हाल ही में अपनी बेटी अलो अरहा का जनम दिन पुश्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू ने में अपने से 20 साल बड़े आक् पर अपने से छोटी उम्र के हीरों के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखिए कैसे समय बड़ल गया वहीं क्या समय सही में बडल गया या केवल समय मेल आक्स की समय बदला है साथ ही क्या वजह है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेथु पति इतने मशूर ह अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुशमान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर, लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेल्गू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अभॉद्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉद्स का सिलसला बरकरार रखेंगे और जल्दी वो रितु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अवाउड जितने के बाद पुश्पा में विलन का करदार निभाना आसान होगा? वजय सेतुपाति के लिए क्या होगा? वहीं क्या वजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को? हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराथ स्टूलियोज को इस वीडियो के स्क्रिप्स इम्रन रावत ने लिखी है एक दी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुषपा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्पिटर पर बदनाम आंतरप्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुषपा की शूटिंग शुरू और क्या इस बार अलू अर्जुन से हिट फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तों अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या अपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तो इस बार लगता है स्टाइल स्टार अलू अर्जन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अर्जन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तो फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रण की शूर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़दार यहां दोस्तो अलू अरजुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोशल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तो आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालग दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को निया मित अधार पर COVID-19 पर इक्षन देने के लिए कहा जा रहा है यहां दोस्तो अलु अरजुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकमन अधिकारी की भूमे का निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अभी नीदा विज़े सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तो नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तो विज़े सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरली धर्म की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्तर रिलीज हुआ है ये मोशन पोस्तर रिलीज होते ही तमिल लोगों ने विज़े सेतुपती पर हमला बोल दिया जिया दोस्तों उनका कह है अश्रक शेम और विजे सेतुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं। दोस्तों लोग विजे सेतुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं। वही कै इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुषपा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा। यहां दोस्तों जब फिल्म के सितारे विजे से टुपती मुश्किलों बेपसे हुए हैं। दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं। साउथ की आक्ट्रिस रश्मिका मंदाना करे तमिल तेलगू और कानट फिल्मों में काम कर चुकी है। वही साउथ में अब वो एक जानी मानी आक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है। दोस्तो रश्मिका को साउथ की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है। और वही रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्ट्मेंट ने चापा मारा है। अधिकारियों की जाज परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए हैं। जी हैं दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रौपेटी के कागस भी बरामद हुए हैं। वहीं रश्मिका के मादा पेता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बात करने से बच रहे हैं। रश्मिका के बैंक की भी जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की हैं और इतनी से उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपर एट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलु अरजुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया। दोस्तों भाई क्या आप जानते हैं साथ की इस चूल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीछे छुपी है एक दुखबरी दास्तान। हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायर कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया। इतनी महिंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखिए अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाए तैयार होंगे। कैसी लगी हमें कमेंट करेंगे। जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी। वहीं बता दें फिल्म पुश्पा एक तेलगु आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार। हाल ही में लेकक वेमपली गंगाधर ने एक पोस्ट डाली जिसमें दिखाय गा था कि कैसे फिल्म पुश्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी। लेकक ने यह भी बताया कि वह विवाद को भड़काने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने के एक छोटी सी कोशिश है। उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है। वेमपली गंगाधर आंदर प्रदेश के कडपज लेके खलेकक है। 2011 में उनकी लगू कहानी संगरा मोलाकला पुनमी के लिए उन्हें सहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित किया गया था। गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलाकला पुनमी तेरा लगू कथाओं का संगरा है। ये किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है। तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था। उनकी किताब माय नापू बो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता। किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिर्म के निर्माताओं द्वारा अभी तक कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है। हाल ही में चुरिण जीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी थेराए गया है। लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के संबान थी। वहीं पुषपा, सूकुमार दुवारा लिखित और निदेशिक नई तेलगु भाशा की आक्शन थ्रिलर फिल्म है। फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे। साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे। यह फिल्म दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के काण इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई। निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रेमियो और अलू के प्रेशनशकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की। अब सुकमार की फिल्म में पुष्पा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादनार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है। बनी इस फिल्म में पुष्पा राज की भूमी का निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एकस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है। सुन का स्केड्यूल विशाखा पटनम में एक विश्च रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमान में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चलता है। सुन के कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी। स्टाइलिस स्टार अलु अजुन ने अपनी लॉरी ज्राइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चितुरित करने के लिए पूरी तरह तयार है। इस लॉकडाउन के दुराण रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी। फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म एक एक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 करोड रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं। जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एहन सीक्वेंस रहेगी। वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए। बना बैक्ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक चालिस की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी छूटी चलना पड़ जाएगा। मीडिया में एक्टरस रश्मिका मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा नुमान है कि वेफिन पुष्पा के सेक की तरफ रवाना हो रही थी। काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पैंडे डियर कॉमरे रभी नेटरी काले रंग की स्टाइल में स्वैक के साथ गुमती दिखाए थी। उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्वा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी। बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका। भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के वीच फिल्मी केमेस्ट्री जमेगी या नहीं। हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं। आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ हमारे चानल बॉलिग्राड पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस ताक्स देखनी के लिए से सब्स्क्राइब करना न भूले। आज के हमारी स्क्रिप्स के लिए शेयर करें। अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलू अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलू अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रोमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रोमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियन्स है बार-बार इन्हें खबरे देनी परती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रोमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियन्स के लिए स्पेशल ही अलुरजुन महनत कर रहे है क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन यह फर्स टाइम हो रहा है तो अलुरजुन ने पूरे जान जोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले है प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलुरजुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शो में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोची अलुरजुन अग भी आपको फिल्मोशन शॉची अलु Обलन का प्रमोशन में प्रमोशल ना सपहरा दाब ही वियुक्त ना यजरि उन में फिल्मोशन वे बाले दिकलता है और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अरजुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का ये एरा है जिसमें कि अलु अरजुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉटम पैंड दिख रह ही है और बहुत कुछ खास है जैसे की अलु अरजुन का लुक जो की कर्ली हैर उनोंने केरी किये हैं और जिटनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़ादा एक्सप्रैसिव अरु अरु और फिल्में भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये जरूर बताईए और ये नॉर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए हाद से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राही जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए पुश्पा के लिए इना बालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं असा ही हूँ धूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जीवर सोता और गुस्टा अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड साब देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियोज मैं हूँ सोनी कजवाल बात करेंगे साउट के स्टाइल स्टार अलू अरजुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज़्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था और जिसने भी ये लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाते और एकदम से धमा का मचाना चाते है इसके लावा आपको बता दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया ये फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडेक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छे खासी ये ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और 100% ओक्यूपेंसे रही थेटरस में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटरस में तो ये फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी ये 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भासाओं से जो बाकी भासाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड ये उक्यूपाइ कर ही लेगी इतना कलेक्शन ये कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में ये टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो 200 से 200 करोड ये फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का ये ओवर सीज कलेक्शन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से lifetime collection के हम बात करें तो worldwide ये 1500 करोड की कमाई कर सकती है हिंदी तमल तेलगू से ये 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम total lifetime collection की बात करें तो 500 करोड की collection आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और worldwide भी उनकी fan following बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का collection अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्मे आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डप जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तगड़ी है इसके लावा उनकी अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दज़र आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री ओ लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वूड जो लकड़ी होती है तो इसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतु पती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आ चुका है वो है आर्या और आर्या अलु अर्जुन के साथ और फिल्मों में भी नज़र आ चुके है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कले फिल्म पुष्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग उपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिक्राद स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुष्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे पास फिल्म के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द यालु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही हैं दोनों की यह साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर्शक है पुष्पा जो अर्शची में अलु अर्जुन की किरदार का नाम भी रहेगा और यह फिल्म आंदरपरदेश की जंगलुक से लाल चंदन की समग्लिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अर्जुन का भी हर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया काफी चठ्चे में रहा है अलु अर्जुन जि पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सरी लेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो यह पहली बार होगा जब रश्मि कामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंद्रपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वहीं के जीएफ की शीना यान फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में म्रुनाल वाला किरदार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और टालेंटेड आक्ट्रिस जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर्याराय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बढ़ला वहीं दिपिका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजीराव मस्तानी और पदमावत ने दिपिका के करियर को ऐसी किक जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुप गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुष्पा को मैथ्री मेकर्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजुन और डारेक्टर देव श्री प्रसाद है जिन्होंने कई तेलगू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सूकमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी दे देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात यह है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में ल रहानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माता उने जैन्वरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मिका भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुश्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कम अलो अर्जन स्टारर पुश्पा फिल्म की स्टोरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिर्मा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉप्लिर्टी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो, एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजेट हो लिया कॉंटेन्ट परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलोईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्याद हैं मुद्दे पर स्टाइली स्टार अलु अरजुन की और कनाडा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाइटेट फिल्म पुषपा रिलीज होने जा रही है और एज एक्सपेक्टेट इस तेलगो फिल्म की एंटिसिबेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो ये हो कमले में चुपी सद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहां क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो द दाना का कैरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलुजूर का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब पूस्टर सामने आरे के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानि अर्जून इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉंक्लूशन पर पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सेंडलूट के फॉरस्ट में इसलिए अलु अर्जून खुद भी रेर सेंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसे होता है घुमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मों उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलु अर्जून की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपके एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनमदिन के मौके पर अलु अर्जून ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि यह पैन इंडिया फिल्म होने वाली यानि कि पहली बार अलु अर्जून हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वह बहुत अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलु अर्जून की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जनमदिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुग भी शेयर किया था जिसमें की बहुत सारी फिल्मों के लिए अल्रेडी अवार्ड जीत चुके है और प्रतिशील हैदर, मॉम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लोक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोक सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोक शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने ह अज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो इसे मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13th of August 2021 एक्साइटेड तो मीट यू आल इन सिनेमा इस यार और सिर्फ अ अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या टू में भी उन्हें डिरेक्ट कर चुके है फिल्म में अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्ट्रस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वहीं हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउं में नजर आएंगे ये फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वुर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी प पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्जे सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि कि खदनाना के अक्शन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना है पुषपा का नीचे कॉमें सेक्शन में जबर बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म रिलीस होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस सिल्म के लिए जल्दी से लिख डालिए नीचे कॉमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिव सुकुमार ने हैं सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर प्रिड्यूसर और स्क्रीम राइटर है जो कि प्रीडॉमिनेंटली तेगु सिनेमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुवांत आज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भ दिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज धनंजे सुनील गिरीश उठमन और वेनला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को प्रिड्यूस मेथरी मुवी मेकर्ज इन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहद प्रिड्यूस किया था फिल्म पुष्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहद रिलीज किया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस्ट 2021 को रिलीज करने का स्केडूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिफ डिफरेंसस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और The next project, सरेलेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जूसे डाइक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने प्रजेक्क साइंग किया सुकुमार के साथ उनके फिल्म में अज लीड आक्टर कामकर के सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाँच किया गया था अक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डाइरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरला के एथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स स्केडूल केरला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टांट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती बहुत चच्चा में थे फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में अस लीड आक्टर कास्ट किया था और जगापती बेबी और प्रकास्च राज को की रोल्स किल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इश्यूस की वज़े से कन्नडा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्पांक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सुपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लोटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाल इतनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किनता कम गिन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है आफ टेलिए अ-ध। सवर मैनन सही हूं नूख लगती है तो पेटपर खाता हूं लीन दाती है तो जीवर सूता हूं और कुछ ता हता हे तो अधने वह कर रखता हूं झाल झाल किar कि है कि क्या पुछ पासे करने वाली रश में कामन दाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुवात कि अगली कॉंटृब्युशन बॉलिवुटको रश में कामन दाना प्रस्ट पुछून् नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉली गराश वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी-अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म इंडास् हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की पुपिलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मि बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी जया प्राड़ा एश्वर्या राय असिन दिपिक पादकोन तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा सौंदर्यक काजल अगरवाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड का टाइटल मिला था ये क्राश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बड़े बड़े हीरो के सांग काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू तमिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनु ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ऑपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलु अर्जुन की एक फिल्म आई अलु अर्जुन के साथ जब उन्होंने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलु अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केव पूरी दुल्व जिर्शन अग्री पिन की तैयारी करेंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राज शेयर करें में आपका करें अपका करें अपने आपका को अवार करें तैयारी कि अवाब प्रूस एक राजन का नेता है कब तक release होगी फिल्म पुश्पा केतने awards जीट चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहें दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुश्पा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एं तक जरूर देखें ताकि सारी अपडेट्स आप तक बहुत सकें और अगर अभी तक आपने हमाय चानल पर अपनी फेवरिट मूवी से रूलेटेड अपडेट्स नहीं देखे हैं तो जल्दी से हमाय चानल को सब्सक्राइब करें और बाकी वीडियोस चेक कर लीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जानते हैं कि पुश्पाइक अपकमिंग इंडियन तेलगू लांगवज आक्षिन त्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शिन कर रहे हैं सुकुमार इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रवी शंगर ने जो माइत्री मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम से टी मीडिया से हैं अब दे फिल्म स्टार अलु अर्जुन और रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी है प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाले हैं जैसा कि प्रशंसक पुष्पा के निर्माताओं को अधिकारिक अपडेट के साथ आने का इंतिस्दार कर रहे हैं एक नई रिपोर्ट अब ऑनलाइन सामने आ रही है ये दावा करते हुए कि फिल्म का टीजर अलो अर्जुन के जनम दिन पर रिलीस किया जाएगा जो की 8 एप्रिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंधना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुक महिला का किरदार निभादी नजर आएंगी वहां हर बार सेट से तस्वीर साजा करती रही है पिंक वला के रिपोस के अनुसार पुष्पा के दो स्कूट शूटिंग स्केडियूल्स पिछले महीने राप अप हुए थे और निर्माता उन्हें ट्विटर पर इसकी घोशना भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जिनवरी 2021 के दोरान राम चोद्रपंग और मेर्दी मुली के एजेंसी चेतरों में दो बिजी स्केडियूल्स राप अप किये हैं अब हम अपने शूट में सहीयोग और सहीयोग के लिए आदिवासी और प्रशासन के प्रती अपना आभार प्रकट करना चाहते हैं जिसके बिना हमाई शूटिंग पूरी नहीं हो पाती थांक यू रंपा चोद्वारम और मार्दी मुली अब हम निश्यत रूप से फिर से वापस आ जाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्मे का मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस लिस्ट में पुश्पा के साथ साथ शामिल है मिशिन मन्जू, अदवालू, मिकु जोहालू और सुल्तान ये सारी फिल्में 2020 में ही रूलीस होने वाली है दोस्तो अवार्द की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मे का मंदना नहीं अभी तक 5 अवार्द जीते हैं जो की हैं वही उन्हें 9 नॉमिनेशन में भी लिया गया था रश्मे का मंदना आज की डेट में उस लिस्ट में भी शामिल होती है जो की महंगी अक्रिस के बारे में होती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि रश्मे का अपना जादू विखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलु आर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंट सेखेंगे यूड़े मामोरवड़े काद माइग यवड़ रवड़ो और महों यलां उटो तो यवर गने तिलसा इन कारोनों से हुई पुषपा फिल्म के शूट शीरियों में देरी या इस डिले की वज़ा से पुषपा की रिलीज डेट पर भी फर्ग पर सकता है पॉली ग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलु आर्जुन ने एक दो वर्ट्स में ही पुषपा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म्स और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलसिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पढ़ते हुए कोवीट के इसे एक बार फिर से इंदिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीश या तो थिये ट्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर कर्रेंटली शुट होड़े ही फिल्म्स के शुट शीडियूल में गड़बरी होड़ गई है और कास्ट एंद क्रियू की सेफटी को मद्यनजार रगती हुए इन शीडियूल को अभी पोस्ट पॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे दिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंडिया रिलीस पुषपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी ताइम तो हो चुका है पर अभी तक इस मैसिव प्रोजेक्ट के दो शीडियूल ही पूरे हो पाये थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियूल की तयारी कास्ट इंड क्रियू ने शुडू की तो इनका रास्ता काथ लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बरे स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है इसलिए इस डिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे ज़रूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए रिलीस की डेडलाइन को पकर रखपाना लगबग नामुम्किन सा हो जाएगा पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते इनका सिधान थी यही है ताइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबग तो शूट तभी शूट होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस जिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीज डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के शीडियू पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्र दो तेलिगू वर्ड्स का है खगे देले अब इसका क्या मतलब है ये हम अभी क्लियर कर देते हैं अलो अर्जुन एक तेलिगू मूवी वाला है वजा है कोड़ोना प्यू मान ही लो कि शूट मस्ट दोसों की स्पीड से चल रही तो इसी बीच को ना नाम का स्पीड ब्रेकर सामने आ गया अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और यही करना भी पड़ा है पुश्पा फिल्म के मेकर को वीडियो क देखने के बाद अलू अरजुन के फैंस वेहद एकसाइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलू अरजुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पैचान है जहां इस फिल्म का चोटा टीजर भी कमाल का है दोस्तों पहले फिल्म के विलन को लेकर अपडेट सामने आया था मेकस ने फिल्म के विलन से फैंस को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बताया गिया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलयालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के करेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलू अर्जुन पुलिस वालों से बच कर भाग रहे हैं अब यह सीन में ऐसा क्या हुआ है कि अलू अर्जुन भाग रहे हैं और उनकी चेहरे पर रेड कलर का यह रिवस करें मैत्री मूवी मेकर्स और मुट्टू सेठी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल्म की तो उनका कहना है कि इस फिल्म को पैयन इंडिया को ध्यान में रखتे हुए और रूंके ऑडियून्स को ध्यान में रखे ओए बनायी जा रहा है है थाकि आनंद सभी जिसके जरीए दर्शों को फ्रेस और जबरदस्ट कॉंसेप्ट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जा तो अलू अरजुन की जितनी भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट होती है और जब उन फिल्मों में अलू अर्जुन का तड़का लगता है तो फिल्म और धमाकेदार हो जाती है तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये फिर्स्ट ग्लिम्प आफ पुश्पफ फिल्म नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राइश अपनी सी बाद के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्ड़ कि मारता ज्यादा हों किंता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा खारण था जिसकी वज़े से पुश्पा मूवी से विजे सेतुपती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अजन की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एकसाइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वैकुंठ पुरम अलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एक अगड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर हैं जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला देखा तुम जड़ा सा खून देकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल प्थरका उसको फारखने पड़ता जुस्तान में बहुतर गेटों की तब ही नहीं है इस मल्क की मिट्डी उतके अरूं से नहाई ही हुए उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा गया अल्लाबर्ट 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 यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा की प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देखा गया तुम जड़ा साथ खुन पे कर इतना तर गए इससे पहले कि मैं खुन की नदियां बहुत मुत्फ़ा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतर का उसको फर्क नहीं बड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है इस मलक इमेटी उतके खुन से बहना आई हुए उन्ने एक राक्चस को तो दबोच लिया लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिया इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रेटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जड़ा साथ खुन पें कड़ इतना टर गए इससे पहले कि मैं खुन की नदियां पहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका तिल पप्थर का उसको फर्क नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है समक की मिट्वी उचके अउन से नहाई हुए हमने एक राक्चस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिए